दो मैचेस इस श्रृंखला के और पांच हैं ऑस्ट्रेलिया में। अब इन सात में से चार जीतने हैं, दो को करें ड्रॉ, आ जाएं कुल मिला के छप्पन अंक, तो फिर क्वालिफिकेशन WTC के फाइनल के लिए होगा कंफर्म, वरना फंस जाएंगे हम। सही सुन रहे हो आप? और वैसे वॉशिंगटन सुंदर, उनको ऐड कर दिया गया टीम में, जो अगले दो टेस्ट मैचेस हैं, he is a part of the Indian team. Ashwin क्या पूरी तरह से फिट नहीं है क्या, इस वजह से बॉलिंग नहीं की थी उन्होंने? या फिर Devon Conway, Rachin Ravindra, Tom Latham, ये लेफ्टीज को सोच रहे हैं और दो ऑफ स्पिनर से खेलना चाहते हैं। भाई थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि हो क्या रहा है। वैसे हाँ, Sai Sudharsan ने भी दोहरा शतक मार दिया, India ने Pakistan को एक बार फिर हरा दिया है। वेल डन अंशुल कंबोज, कंबोज साहब बढ़िया करे। रमनदीप का कैच भी वाह माशाअल्लाह था यार। हैशटैग AakashVani में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और this will be a quick episode क्योंकि uh, थोड़ा सा फोकस हम कर रहे हैं। मैच uh, का जो हमने Review करना था वो हमने कल कर दिया था, उसको भी ज़रा देख लीजिएगा चैनल पर। uh, आज हम फोकस करेंगे भाई WTC में क्वालिफिकेशन के लिए क्या चाहिए। It's not that straight forward क्योंकि बहुत सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हैं, सिर्फ हम नहीं खेल रहे, बाकी भी खेल रहे हैं, और बाकियों के क्वालिफिकेशन के क्या चांस है वो भी देखना ज़रूरी है। uh, तो अगर देखिए, अगर हमें छप्पन पॉइंट मिलते हैं, यानी कि हम चार मुकाबले जीत जाते हैं और दो ड्रॉ करते हैं, तो हम पहुंच जाएंगे 56 पॉइंट्स पे। 56 पॉइंट्स का मतलब यह है कि हम पहुंच जाएंगे 67.54 परसेंटेज पॉइंट्स पे। अगर 67.54 that should see us through, तो यानी कि दो अगले मुकाबले जीते, हमें दो कम से कम जीते हैं BGT में और दो मैचेस को ड्रॉ कर दो। आ, इसका मतलब एक बार फिर श्रृंखला हमारे नाम आ जाएगी क्योंकि पांच मैच की श्रृंखला है ना वहाँ पे, तो अगर दो ड्रॉ और दो जीते हैं तो फिर सर ऑस्ट्रेलिया आप एक ही जीत पाओगे। अगर उस तरीके से चलते हैं तो हमारा क्वालिफिकेशन एब्सोल्युटली कंफर्म्ड है। इस मैच के लॉस का ना नुकसान हुआ है क्योंकि अगर ये भी हम जीत जाते और अगले भी दो जीत जाते ना तो फिर हम 85 परसेंटेज पे होते, फिर वहाँ पे हमें कम काम करना पड़ता, अब BGT में करना पड़ेगा। हाँ, लेकिन अगर हम नहीं पहुंचते हैं, सी the such is कि इसके बाद भी sixty seven point five four हमारे पॉइंट्स परसेंटेज पॉइंट्स होंगे। साउथ अफ्रीका अभी भी नियरली सेवेंटी तक पहुंच सकती है, sixty nine point four four अगर अब उन्हें वो बचे हुए सारे मैचेस जीत जाएं, पर आसान तो नहीं होगा, उन्होंने बांग्लादेश जाना है, बांग्लादेश में जाके बांग्लादेश को हराना साउथ अफ्रीका के लिए आसान होगा नहीं। Sri Lanka is to go to South Africa, तो वो मान के भी चलें कि अगर जीत जाते हैं, पर छः के छः टेस्ट जीतना, इनके छः टेस्ट मैचेस हैं, अगर साउथ अफ्रीका के बचे हुए सारे मैच जीतना मुझे लगता है कि थोड़ा सा उनके लिए कठिन होगा, जिस तरीके से उनका वैसे भी टेस्ट का साल चला है। ऑस्ट्रेलिया भी जो है वो 69.04 तक पहुंच सकती है अगर सिर्फ चार मैच जीते और ड्रॉ कर दें दो मुकाबले, तो दो, लेकिन उनके श्रीलंका में, श्रीलंका सीरीज की अभी तक डेट्स नहीं आई है, पर श्रीलंका जाना है उनको और भारत के सामने खेलना है, तो उनकी दो श्रृंखलाएं बची हैं, यानी कि उनके भी लगभग सात मैच बचे हैं। आ, मैं मान के चल रहा हूँ कि वहाँ पे श्रीलंका के साथ सिर्फ दो ही खेलेंगे, आ, तो चार जीत और दो ड्रॉज, ऑलमोस्ट India जैसी का कंडीशन है, सेम नंबर ऑफ मैचेस हैं, आ, पर आ, आसान तो उनके लिए भी नहीं होगा ना। तो वो एक इंटरेस्टिंग रहने वाला है कि भाई आ, ये कि India के साथ कैसा रहता है इनके, मतलब they are not also through. पर अगर भारत को छप्पन से कम पॉइंट मिलते हैं, साथ साथ पढ़ भी रहा हूँ, तो फिर हो सकता है कि we will be totally dependent. Sri Lanka जो है वो सिक्सटी सेवन परसेंट के साथ भी फिनिश कर सकती है, साउथ अफ्रीका जो है वो आगे जा सकती है, पर of course there is a caveat कि सारे मैच उनको भी तो अपने अपने जीतने होंगे, तो उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, अभी भी थोड़ी सी ठीक परिस्थिति में है। अगले दो मुकाबले जीतना घर में इज़ एब्सोल्युटली मैंडेटरी, मतलब यहां से अब आप हार नहीं सकते क्योंकि फिर BGT पे दबाव बहुत ज्यादा पड़ जाएगा। समझ में आई है? नहीं आई है तो बताना भाई, नहीं आ रही तो भी बता देना। आ, दूसरी बात यह कि वॉशिंगटन सुंदर का नाम टीम में आ चुका है। आ, ये वॉज मतलब थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड लाइंस में था, हालांकि अभी सौ बनाया भाई ने। तमिलनाडु के लिए खेल रहे थे, दिल्ली की पिटाई की इन्होंने, गलत बात है, दिल्ली की तो मतलब Sai Sudharsan ने पिटाई की। दो सौ उन्होंने बनाया, सौ इन्होंने बनाया, इनको टीम में जगह दे दी गई है। अब वॉशिंगटन सुंदर की टीम में जगह आने से जहन में क्या सवाल आता है कि क्या सोच रही है भारतीय टीम, क्या एक और स्पिनर खिलाना चाहते हैं? ऑलरेडी ट्रैवलिंग रिजर्व में बहुत सारे फास्ट बॉलर तो थे, आ, पर क्या करने का मन है? क्या अश्विन पूरी तरह से फिट नहीं है? क्या इसी वजह से आखिरी दिन उनको बॉलिंग सिर्फ दो ओवर की कराई, तब कराई जब मैच खत्म हो गया था? क्योंकि just did not make sense ना कि अश्विन को आप बॉलिंग ही नहीं कराओगे, इसका लॉजिक क्या है इस बात का? आ, पर आपने नहीं कराई है। अगर आप नहीं करा रहे हैं तो क्या वो कुछ निकल विकल कैरी कर रहे हैं और आप चाहते हो कि भैया वॉशिंगटन सुंदर मेरे पास एक लाइक फॉर लाइक ऑलमोस्ट, मतलब एटलीस्ट स्किल का जो तरीका है उसमें तो लाइक टू लाइक मिल जाए, हाँ, मतलब क्वालिटी में फ़र्क रहेगा अगर आप उनके गेंदबाजी की बात करें। आ, क्या उस सोच से जा रहे हैं या फिर ये सोच रहे हैं कि यार हम तीन स्पिनर तो खिलाना चाहते हैं पर जड्डू अश्विन के साथ एक और ऑफ ही खिला लेते हैं, कुलदीप को नहीं खिलाते, आ, कि हम क्योंकि सामने से डेवन कॉनवे, टॉम लेथम और रचिन रविंद्रा, यही तो लोग हैं जो रन बनाते हैं, मतलब इन तीन में से दो ने रन बनाए हैं तो आ, वैसा कर लेते हैं। I am slightly split की वॉशिंगटन सुंदर का जो सिलेक्शन है एक्चुअली किस दिशा में वो पॉइंट कर रहा है, क्योंकि रैंक टर्नर तो अभी आप नहीं बना पाओगे, क्या बना लोगे? चार ही दिन में मैच शुरू होना है पुणे में, और टू बी फेयर मैं मुंबई में हूँ और बाहर इस समय भी बिजली कड़क रही है at the time of recording, तो बारिश तो इस एरिया में अभी भी हो रही है, it's not completely bone dry. तो I don't know, Pune में एक बार बनाई थी रैंक टर्नर, लेने के देने पड़ गए थे, स्टीव ओकीफ हमारे सर पे चढ़ गए थे। So that is another thing की वो कहानी रहेगी। India ने हरा दिया भाई, India की जो ए टीम थी उसने मैच बड़ा क्लोज हुआ था, uh, पर एंड में जाके वो रमनदीप का कैच बड़ा अच्छा था, अंशुल कंबोज की वो फास्ट बॉलिंग बड़ी अच्छी थी, थोड़े थोड़े रन्स भारतीय बल्लेबाजों ने बनाए जिसमें से अभिषेक शर्मा भी थे और तिलक वर्मा भी थे। uh, थोड़ा सा गुत्थम गुत्थी भी हुई थी जिसमें आ, कुछ बोल भी दिया था भाई अभिषेक को तो वह पाकिस्तानी बॉलर ने, और सात ही रन से मैच जीते पर जीत गए यार। जीत गए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इस साल हमने जहाँ जहाँ आईसीसी टूर्नामेंट में मिले हैं Pakistan से, हमने Pakistan को धोया भैया, चाहे फिर वो हमारी लड़कियाँ हों, हमारे T20 वर्ल्ड कप की बात हो, पिछले साल हम वर्ल्ड कप की बात कर लें, पिछले बारह महीने की बात कर रहा हूँ, और अब ये एशिया, ये जो एशिया चैंपियनशिप चल रही है इसमें भी, Asia Cup में भी मतलब लगातार Pakistan को तो अभी तक तो धोते हुए आ रहे हैं, विच इज़ इंटरेस्टिंग. हालांकि एक और नई डेवलपमेंट है, पर क्योंकि वो अभी सिर्फ रूमर्ड है कि India Pakistan क्या जा सकता है, लाहौर में मैच क्या हो सकते हैं, मतलब सिर्फ मैं पढ़ रहा था क्रिकबज़ पे तो कोई स्टोरी थी, पर I am not I am not going there yet, क्योंकि I don't think कि इंडियन गवर्नमेंट की जब तक वो ऑफिशियल इजाज़त नहीं मिलती भारत वहाँ जाने की कोई बात भी होने वाली है। सो ये बात लेकिन ज़रूर कंफर्म हो गई है कि India के बिना चैंपियंस ट्रॉफी नहीं होगी, क्योंकि पैसे नहीं आएंगे, ब्रॉडकास्टर नहीं आएगा, ब्रॉडकास्टर ने कॉन्ट्रैक्ट में लिखा के रखा होता है अगर India खेलेगा तो पैसे दूंगा, मैं आऊंगा, नहीं तो अपना टूर्नामेंट खुद करा लो। तो India के बिना ये टूर्नामेंट नहीं हो सकता, ये बात कंफर्म्ड है। और सबका ये मानना है कि they figure out a way, whether it is Lahore, Dubai, Sri Lanka, we don't know, पर कहीं तो होगा। और India के बिना ये टूर्नामेंट नहीं होगा, क्योंकि होगा तो फिर उस पर कोई पैसे नहीं कमाएगा। और दुनिया का जो everything like money makes the world go round sir, it is as simple as that. आज के लिए मेरे पास इतना ही है। Like, share, subscribe, comment, notification घंटी जरूर बजाइएगा और आ, कल का वीडियो जरूर देख लीजिएगा कि किस तरीके से क्यों भारत हारा, उसके क्या क्या बड़े बड़े वो पॉइंट्स थे, जो टेक अवेज थे टेस्ट मैच के। और ये WTC का आपको समझ में आ गया या नहीं आया? नहीं आया तो भी कॉमेंट सेक्शन में बता देना, will try and explain it a little more. Thank you for watching.